सवाल नंबर एक, सिर पर ठंडा पानी डालने से क्या होता है? सवाल नंबर दो, सुबह उठकर जल्दी नहाने से क्या होता है? सवाल नंबर तीन, रात में नहाने के क्या फायदे होते हैं? सवाल नंबर चार, नहाने के बाद शरीर पर तेल लगाने से क्या होता है? सवाल नंबर पाँच, सर्दियों में कैसे पानी से नहाना चाहिए? इन सभी सवालों का जवाब जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सिर पर ठंडा पानी डालने से क्या होता है? दोस्तों, खाने पीने और उठने जागने के तरह ही नहाने का भी सही तरीका होता है। यदि सही तरीके से नहाया जाए तो दिल से लेकर दिमाग तक सही रहेगा, लेकिन गलत तरीके से नहाने पर ब्रेन स्ट्रोक से लेकर हार्ट अटैक तक का खतरा हो सकता है। और इन सब का कारण होता है नहाने का गलत तरीका। हमारे शरीर में ब्लड सर्कुलेशन ऊपर से नीचे पैरों की तरफ होता है, इसलिए अगर आप नहाते समय शुरू में सिर पर पानी डालकर नहाते हैं तो यह आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है, क्योंकि इससे हमारे सिर, सिर की नलिकाएं सिकुड़ने या रक्त के थक्के जमने लग जाते हैं। इसलिए शुरुआत में ऊपर से पानी ना डालें। सिर पर पानी डालने से सिर ठंडा हो जाता है। इस वजह से हमारे दिल को सिर की तरफ ज़्यादा खून भेजना पड़ता है, जिससे हार्ट अटैक या नस फटने का खतरा बढ़ सक जाता है। इसलिए आप हमेशा नहाते वक्त नीचे पैरों से पानी डालना शुरू कर के ऊपर तक जाएं। सुबह उठकर जल्दी नहाने से क्या होता है? दोस्तों, सुबह जल्दी उठकर स्नान करना हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। क्या आप जानते हैं कि सुबह जल्दी नहाने से कई स्वास्थ्य लाभ प्राप्त होते हैं? सुबह चार पाँच बजे के बीच में नहाने को देव स्नान कहा जाता है। इस समय नहाने से सुख, समृद्धि और धन की कभी कमी नहीं रहती। ऐसे स्नान से व्यक्ति के तेज में वृद्धि होती है, त्वचा में निखार आता है और आकर्षण बढ़ता है, रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ती है और शरीर शक्तिशाली बनता है। जल्दी उठेंगे तो मानसिक शक्ति भी बढ़ेगी और बुद्धि का विकास होगा। बुद्धि के विकास से परिस्थितियों के अनुसार सही निर्णय ले, निर्णय लेने की क्षमता भी बढ़ेगी। सुबह जल्दी जागने और नहाने से आलस्य दूर भागता है और पूरा दिन काम करने के लिए श्रेष्ठ शक्ति प्राप्त होती है। शास्त्रों की मान्यता है कि जल्दी नहाने वाले व्यक्ति को घर, परिवार और समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होती है। जल्दी नहाएंगे तो दिन की शुरुआत जल्दी होती हो जाएगी, काम करने के लिए अधिक समय मिलेगा और सभी काम समय पर होते जाएंगे। रात में नहाने के क्या फ़ायदे होते हैं? दोस्तों, सुबह के वक्त तो सभी नहाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि रात को नहाने से कितने स्वास्थ्य लाभ प्राप्त होते हैं? रात को सोने से पहले नहाना एक अच्छी आदत है, क्योंकि पूरे दिन में जो धूल के कण और कीटाणु हमारे शरीर पर लग जाते हैं वह नहाने से साफ हो जाते हैं। यह आपको तरोताज़ा और ऊर्जावान महसूस कराता है और आपके शरीर के तापमान को भी सामान्य करता है। जब हम रात को नहाते हैं तो यह तुरंत हमारे दिमाग और शरीर को तरोताज़ा कर देता है। यह हमारे मूड को रिफ्रेश करके मन और शरीर दोनों के से तनाव को दूर करने में मदद करता है और हमें अच्छी नींद आती है।
रात को नहाने से आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और आप कई बीमारियों से बचे रहते हैं। रात में नहाने से वजन घटाने में भी मदद मिल सकती है। साथ ही माइग्रेन, बदन दर्द और जोड़ों के दर्द में भी राहत मिलती है। पूरे दिन की थकान रात को नहाने से दूर हो जाती है। जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की शिकायत ज़्यादा रहती है, उन्हें रात में ज़रूर नहाना चाहिए, क्योंकि नहाने के बाद आप रिलैक्स महसूस करते हैं। ऐसे में आपका बीपी नॉर्मल होगा। रात को नहाने से आपकी आंखों की थकान दूर होती है और आंखों में जमा गंदगी साफ होती है, जिससे आपकी आंखें स्वस्थ रहती हैं। नहाने के बाद शरीर पर तेल लगाने से क्या होता है? दोस्तों, शरीर पर तेल की मालिश करने की परंपरा सदियों पुरानी है। शरीर पर तेल की मालिश करने से आप स्वस्थ रहते हैं। तेल की मालिश करने से शरीर की मांसपेशियां मजबूत होती हैं। शरीर पर तेल की मालिश करने से त्वचा में के रोम छिद्र खुल जाते हैं और इससे गंदगी भी साफ हो जाती है। लेकिन सवाल यह है कि तेल मालिश का नहाने से पहले करनी चाहिए या बाद, नहाने के बाद? तो चलिए जानते हैं। आयुर्वेद के अनुसार शरीर पर तेल की मालिश नहाने से 10-15 मिनट पहले करनी चाहिए, क्योंकि तेल मालिश करने से हमारे शरीर में गर्माहट आ जाती है और आप तुरंत नहाते हैं तो हमारे शरीर पर विपरीत असर पड़ता है। नहाने के बाद तेल लगाने से कपड़े खराब होने का डर रहता है, मैल चिपक जाती है, इससे आपके शरीर पर रैशेज और खुजली होने का डर रहता है। तेल मालिश करने से शरीर में से कई दूषित पदार्थ बाहर निकल आते हैं, इसलिए नहाने के बाद मालिश करने पर यह साफ नहीं हो पाते, तो इस वजह से त्वचा के रोग होने की आशंका रहती है। नहाने से पहले शरीर पर तेल लगाने से शरीर से टॉक्सिन बाहर निकल आते हैं और जब आप नहाते हैं तो सब धुल जाते हैं। नहाने से पहले तेल लगाने से आप नमी युक्त रहते हैं, क्योंकि पानी तेल की नमी को सील कर देता है और इसे अवशोषित करना आसान हो जाता है।
सर्दियों में कैसे पानी से नहाना चाहिए?
दोस्तों, सर्दियों में ज़्यादातर लोग गर्म पानी से नहाना पसंद करते हैं। जानकारों के मुताबिक गर्म पानी से नहाने के अपने फ़ायदे हैं, लेकिन ठंडे पानी से नहाना भी आपको नुकसान नहीं पहुंचाता। अगर आप ठंडे पानी से नहाना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले अपने शरीर को समय देना चाहिए। पानी के तापमान से शरीर को समायोजित होने का समय देना चाहिए। पहले आप गुनगुने पानी से शुरुआत करें। अच्छा तरीका यह है कि सबसे पहले ठंडे पानी को अपने पैरों पर डालें, जिससे मस्तिष्क तक इसका बात का संकेत पहुंच जाए। इसके बाद ही पूरे शरीर पर ठंडा पानी डालें। दोस्तों, शरीर की थकान को दूर करने के लिए लोग गर्म पानी से नहाते ज़रूर हैं, लेकिन गर्म पानी से नहाना आपकी त्वचा के लिए नुकसानदायक होता है। गर्म पानी त्वचा की चिकनाहट को ख़त्म कर देता है, जिससे त्वचा में सूखापन और अन्य कई तरह की दिक्कतें हो सकती हैं। गर्म पानी स्किन के टिश्यूज़ को नुकसान पहुंचाता है। डॉक्टर कहते हैं कि ठंडे पानी से नहाने से त्वचा में कसावट आती है। यदि आप स्वस्थ हैं तो हर दिन ठंडे पानी से नहाना आपकी त्वचा के लिए बेहतर होगा। निश्चित रूप से ठंडे पानी से नहाना गर्म पानी से बेहतर विकल्प है। हाँ, बस पानी के साथ शरीर के तापमान को समायोजित करके नहाना चाहिए। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद।